नमस्कार मित्रों, आज हम एक ऐसी अद्भुत कथा के बारे में बात करेंगे जो भगवान कृष्ण और भगवान Jagannath के गहरे और पवित्र संबंध को उजागर करती है। यह कथा हमें इस बात का एहसास कराती है कि भगवान की महिमा कितनी अनमोल और अद्वितीय होती है। उड़ीसा के पुरी में स्थित प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर का इतिहास इसी पवित्र कथा से जुड़ा हुआ है। तो चलिए आज हम इस दिव्य कथा को विस्तार से जानते हैं और समझते हैं कि कैसे भगवान कृष्ण का हृदय भगवान Jagannath की आत्मा बन गया। कथा शुरू होती है द्वापर युग के अंत से, जब भगवान श्री कृष्ण ने अपना नश्वर शरीर त्यागा। यह वह समय था जब महाभारत के युद्ध के बाद भगवान कृष्ण ने इस धरती पर अपने अवतार को समाप्त करने का निर्णय लिया। जैसे ही भगवान ने अपने शरीर का त्याग किया, उनके शरीर के अवशेषों को शांति से प्रकृति के हवाले कर दिया गया। लेकिन कहते हैं कि जब उनका अंतिम संस्कार किया गया तो भगवान का हृदय जलने से बच गया। यह हृदय अमर था, क्योंकि यह उनके दिव्य प्रेम और करुणा का प्रतीक था, जो अनंत काल तक जीवित रहता है। कई वर्षों बाद उड़ीसा के महान राजा इंद्रद्युम्न, जो भगवान विष्णु के महान भक्त थे, को एक दिव्य स्वप्न आया। उस स्वप्न में उन्हें आदेश मिला कि वे भगवान कृष्ण के हृदय के अवशेषों को खोजें और उन्हें एक मंदिर में स्थापित करें। राजा इंद्रद्युम्न ने इस दिव्य आदेश को गहराई से समझा और अपने पूरे राज्य में खोज शुरू कर दी। लंबी और कठिन खोज के बाद आखिरकार उन्होंने भगवान के हृदय को समुद्र में एक पवित्र लकड़ी के टुकड़े पर तैरते हुए पाया। यह कोई साधारण लकड़ी नहीं थी, बल्कि दिव्य शक्ति से परिपूर्ण थी। राजा इंद्रद्युम्न ने तुरंत देवताओं के वास्तुकार भगवान विश्वकर्मा को आमंत्रित किया और उनसे इस पवित्र लकड़ी से देवताओं की मूर्तियों का निर्माण करने का अनुरोध किया। भगवान विश्वकर्मा ने यह कार्य स्वीकार किया, लेकिन उन्होंने एक शर्त रखी कि मूर्तियां बनाने के दौरान उन्हें कोई भी व्यक्ति नहीं देखेगा और दरवाजे बंद रहेंगे। राजा ने यह शर्त मान ली और दरवाजे बंद कर दिए गए। कई दिनों तक कोई भी अंदर नहीं गया, लेकिन राजा की उत्सुकता धीरे-धीरे बढ़ने लगी। राजा ने सोचा कि मूर्तियों का निर्माण पूरा हो चुका होगा और उन्होंने दरवाजे खोल दिए। लेकिन जब दरवाजे खुले तो राजा ने देखा कि भगवान Jagannath, Balabhadra और Subhadra की मूर्तियां अधूरी थी।
भगवान जगन्नाथ की मूर्ति में उनकी बड़ी आंखें थीं, लेकिन उनके हाथ पांव अधूरे थे। यह दृश्य देखकर राजा चकित रह गए और भगवान विश्वकर्मा तुरंत वहां से गायब हो गए। यह अधूरी मूर्तियां भगवान की उस दिव्य शक्ति का प्रतीक थी जो सीमाओं से परे होती है और जिसे मनुष्य की दृष्टि पूरी तरह से समझ नहीं सकती। इसके बाद राजा इंद्रद्युम्न ने इन अधूरी मूर्तियों को ही प्रतिष्ठित किया और भगवान कृष्ण के हृदय को भगवान जगन्नाथ की मूर्ति के भीतर स्थापित किया। इस प्रकार भगवान कृष्ण का हृदय भगवान जगन्नाथ की आत्मा बन गया। यह कथा इस बात का प्रतीक है कि भगवान जगन्नाथ भले ही वे रूप में अलग दिखते हों, लेकिन वास्तव में वे भगवान कृष्ण का ही रूप हैं। भगवान का यह हृदय दिव्यता का अनंत और अपरिवर्तनीय सार है, जो शारीरिक रूप से परे और इस ब्रह्मांड में हमेशा उपस्थित रहता है। तो मित्रों, इस प्रकार भगवान जगन्नाथ की मूर्ति में भगवान कृष्ण की आत्मा निवास करती है। यह कथा हमें यह सिखाती है कि भगवान की दिव्यता रूपों और सीमाओं से परे है। अगर आपको यह कथा पसंद आई हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अपने विचार हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। जय जगन्नाथ।